नमस्कार दोस्तों, GillwanEyecare YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए नया विषय लेकर आया हूँ। आज का हमारा विषय है safed motia kya hota hai, kaise hota hai और इसका क्या upchaar होता है। दोस्तों, आई के अलग-अलग विषय पर मैं 50 से ज़्यादा video बना चुका हूं। अगर आप मेरी दूसरी video देखना चाहते हैं तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी अलग-अलग विषयों पर सारी video देख सकते हैं। तो आइए दोस्तों, आज के विषय पर आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले safed motia kya hota hai। दोस्तों, जब हमारी उम्र 50 या 55 साल से ऊपर होती है तो हमारी आंखों का जो लेंस होता है वो धीरे-धीरे सफ़ेद होना शुरू हो जाता है, जिसको हम safed motia कहते हैं। दोस्तों, वैसे तो safed motia के और भी बहुत सारे का-, कारण होते हैं, जिनमें लंबे समय तक स्टेरॉइड दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं उसे भी safed motia बन जाता है, जिसको हम स्टेरॉइड इंड्यूस्ड Cataract बोलते हैं। और चोट लगने से भी दोस्तों आंख में safed motia हो जाता है, जिसको हम ट्रोमेटिक Cataract बोलते हैं। लेकिन दोस्तों, आज हम सिर्फ उसी के बारे में चर्चा करेंगे जिसमें 95% से ज़्यादा चांसेस होते हैं मोतिया के, जो एक आम एज रिलेटेड जो है मोतिया होता है। तो दोस्तों, जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है, जैसे हमारे सिर के बाल सफ़ेद होने शुरू होते हैं, तो हमारी आंख का जो पारदर्शी लेंस है वो धीरे धीरे सफ़ेद होना शुरू हो जाता है, जिससे जो है हमारी जो आंखों के अंदर रोशनी जो है पूरी नहीं पहुंच पाती, रुकावट हो जाती है, जिससे तस्वीर जो है रेटिना पे साफ नहीं बनती, जिससे हमें धुंधला दिखाई देने लग जाता है, तो जिसको हम safed motia कहते हैं। तो शुरुआत में दोस्तों कैसे पता चलता है कि हमें safed motia हो गया है? तो जैसे दूर की चीज़ें दोस्तों हमें धुंधली दिखाई देने लगती हैं, क्योंकि जो किरणें हैं वो रेटिना पे नहीं पहुंच पाती लेंस सफ़ेद होने की वजह से, और वो रुकावट पैदा करती हैं, तो जिसकी वजह से हमें साफ दिखाई नहीं देता और जिसको हम safed motia कहते हैं। ये दोस्तों किस वजह से होता है? जो लोग अल्ट्रावायलेट रेज के संपर्क में ज़्यादा रहते हैं दूसरे लोगों की तुलना में, उन लोगों में ज़्यादा मोतिया होता है, safed motia। और अल्ट्रावायलेट रेज दोस्तों सूर्य की किरणों से आती हैं, इसलिए जो बाहर खेत में धूल मिट्टी में बाहर काम करते हैं लोगों, उन लोगों को दूसरे लोगों की तुलना में safed motia ज़्यादा होता है। और इसके लिए क्या सावधानियां रखनी चाहिए? जब हम बाहर धूल भरे वातावरण में और धूप में कार्य करते हैं तो हमें लाइट प्रोटेक्टिव ग्लासेस लगाने चाहिए। और अगर safed motia हो जाए तो उसके बाद दोस्तों क्या करना चाहिए, operation कब कराना चाहिए? ये लोगों के मन में बड़ा संशय होता है कि मोतिया पकने के बाद operation कराना चाहिए या पहले operation कराना चाहिए। दोस्तों, जो पहले जो तकनीक होती थी, पुरानी टेक्निक से जब operation करते थे, जिसमें हम मोतिये को पूरा निकालते थे, उसमें बड़ा जो है चीरा लगाना पड़ता था, 4-5 टाके लगते थे। उसमें दोस्तों जब मोतिया पक जाता था तो तब operation होता था। लेकिन दोस्तों आज की जो टेक्नोलॉजी है safed motia के operation की, जिसको हम फेको इमल्सिफिकेशन कहते हैं, जिसमें नाम मात्र डेढ़ मिलीमीटर से भी कम जो है इंसिजन दिया जाता है और उसमें ना कोई टाका लगाना होता, ना कोई चीरा। तो दोस्तों उसमें मोतिये का पकने का इंतज़ार नहीं किया जाता, क्योंकि अगर मोतिया पक जाएगा दोस्तों तो हार्ड हो जाता है, उसको निकालना मुश्किल होता है और इसलिए इमेच्योर स्टेज में ही पकने से पहले ही दोस्तों इसका operation कराना चाहिए। और दोस्तों इसका operation क्या होता है, इसमें दोस्तों हम लेंस को तोड़ के निकालते हैं और उसकी जगह पे दूसरा जो लेंस जिसको हम आईओएल कहते हैं उसका जो है इम्प्लांट कर देते हैं दोस्तों। तो अतः जब भी आप Safed motia ka operation कराएं, अच्छे हॉस्पिटल से operation कराएं और बढ़िया क्वालिटी का लेंस जो है लगवाएं। और दोस्तों कई लोगों के मन में ये संशय होता है कि कम उम्र में कई लोगों को सफ़ेद मोतिया आ जाता है, तो वे सोचते हैं कि operation के बाद जो लेंस लगता है वो थोड़े दिन चलता है, उसके बाद वो ख़राब हो जाता है। दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है। ये मैं आपको जो है इस ओर आपका ध्यान दिलाना चाहता हूँ कि एक बार आंख में लेंस लग जाता है दोस्तों तो इंसान की उम्र से भी ज़्यादा लेंस की उम्र होती है, वो पूरी उम्र वो ख़राब नहीं होता। और safed motia जैसे ही किसी को हो और उसको रूटीन वर्क में परेशानी आनी शुरू हो जाए, वो तभी अपना operation कराए और किसी अच्छे हॉस्पिटल से operation कराए। इसका एकमात्र इलाज operation ही है दोस्तों। आज के विषय में दोस्तों इतना ही। उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।